Hello friends, Unique Coaching Center Kajha Mau में आपका स्वागत है। आज हम क्लास ट्वेल्थ के NCERT pattern physics first chapter के बारे में पढ़ेंगे। तो फर्स्ट चैप्टर का नाम है विद्युत आवेश कूलाम का नियम तथा विद्युत क्षेत्र, electric charge Coulomb's law and electric field. ठीक फ्रेंड्स, तो हम कूलाम के नियम के बारे में जानेंगे। कूलाम का नियम किसे कहते हैं? कूलाम के नियम के अनुसार दो स्थिर बिंदु आवेशों के मध्य लगने वाला कूलाम बल ना, दो स्थित आवेश है क्यू वन क्यू टू, तो इनके बीच में अगर दोनों पर पॉजिटिव होगा तो यह प्रतिकर्षण बल का अनुभव करेंगे। तो अगर क्यू वन पर पॉजिटिव क्यू टू पर नेगेटिव करते हैं तो इनके बीच में जो बल कार्य करेगा वह बल होगा आकर्षक बल का। ठीक फ्रेंड्स, उन आवेशों के गुणनफल के समानुपाती होता है, तो हो जाएगा F Coulomb proportional Q one Q two, equation number first. ठीक, उन आवेशों के मध्य की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अगर दो आवेशों की जो मध्य की दूरी है आर है, तो वह मध्य की दूरी क्या हो गया, आर के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होगा। ठीक, तो हो जाएगा हमारा F Coulomb proportional one upon R square. ठीक, इक्वेशन नंबर सेकेंड हो जाएगा। अब हम दोनों इक्वेशन को क्या करेंगे, एक में फाइंड करेंगे, तो हो जाएगा F Coulomb proportional Q one Q two upon R square. ठीक, तो हर एक प्रोपोर्शनल का क्या होता है फ्रेंड्स, मान निश्चित होता है, या माने इसका क्या है, फिक्स है। तो हो जाएगा F Coulomb equal to K Q one Q two upon R square. ठीक, अब के क्या है, कांस्टेंट वैल्यू है। इस कांस्टेंट वैल्यू को हम फाइंड करते हैं, जहाँ के क्या है, नियतांक मतलब कांस्टेंट है, और इस के का वैल्यू क्या होगा, हमेशा फिक्स होता है। कितना होता है के का value, K equal to nine गुणे ten to power nine newton metre square upon coulomb square. अब हम newton metre square coulomb square कैसे इसको फाइंड करते हैं, कैसे जानेंगे कैसे इसका इकाई निकाला जाता है। अगर ये फ्रेंड्स, अगर ये हम नहीं लिखेंगे तो हमारा नंबर क्या होगा, कट जाएगा तुरंत उसको। इस अब फ्रेंड्स, अब इस वैल्यू को हम लोग क्या करेंगे, फाइंड करते हैं कैसे होता है। ठीक फ्रेंड्स, इसको रफली हम कार्य कार्य करेंगे, देखते हैं कैसे होगा।
तो हाँ फ्रेंड्स, मैं के का वैल्यू को फाइंड करते हैं। तो F equal to K Q one Q two upon R square ना। तो इस हम के की वैल्यू हमके क्या करना है, फाइंड करना है। तो K equal to F Q one Q two upon R square. अब हम पता है कि दो आवेश है ना, तो दो आवेश को कूलाम होता है, आवेश का मात्रक कूलाम स्क्वायर, और एफ का मात्रक होता है बल है, तो ये होगा न्यूटन, और आर स्क्वायर क्या है, तो इनके दो आवेशों के मध्य की दूरी है, तो दो आवेशों के मध्य की दूरी क्या है, आर स्क्वायर, तो मतलब इसको मीटर स्क्वायर ना। तो हमारा हो जाएगा K equal to newton coulomb square upon metre square. यह वैल्यू हमारा क्या होता है, के का वैल्यू होता है फ्रेंड्स। ठीक फ्रेंड्स, के का वैल्यू होता है friends K equal to one upon four pi epsilon zero. ठीक, तो इप्सिलॉन जीरो निर्वात की विद्युतशीलता है, इस जो इप्सिलॉन जीरो है यह क्या है, विद्युत निर्वात की विद्युतशीलता, मतलब वायु की विद्युतशीलता है। अब ये इप्सिलॉन जीरो का मान कितना होता है, इप्सिलॉन जीरो बराबर होता है एट पॉइंट एट फाइव गुणे ten to power minus twelve coulomb square upon newton metre square. अब इस तरह उसका भी वैल्यू निकाल लेंगे जो हम लोग पहले अभी रफी कार्य किए हैं, तो उस वैल्यू को क्या हो जाएगा, यह उल्टा हो जाएगा। ठीक फ्रेंड्स, यदि कोई इप्सिलॉन आर माध्य उपस्थित हो तो कूलाम बल, कूलाम बल हम पता है कि एफ इक्वल टू होता है K Q one Q two upon R square होता है। तो एफ कूलाम माध्यम one upon four pi epsilon zero epsilon R गुणे Q one Q two upon R square, मतलब इस वैल्यू को फाइंड करेंगे तो हो जाएगा, तो एफ माध्यम equal to one upon four pi epsilon गुणे Q one Q two upon R square हो जाएगा। जहाँ हमारा इप्सिलॉन क्या है देखा जाए तो हमारा इप्सिलॉन जो epsilon zero equal into epsilon R के क्या है गुणनफल है, तो हमारा इसका पूरा वैल्यू ये हो जाएगा। तो इप्सिलॉन का मान होगा तो माध्यम की निरपेक्ष विद्युतशीलता है, और इप्सिलॉन आर क्या है, माध्यम की सापेक्ष विद्युतशीलता या परावैद्युतांक भी कहते हैं। ठीक, अब हम निकालेंगे निर्वात में कूलाम बल क्या होता है, तो हो जाएगा एफ निर्वात equal to one upon four pi epsilon zero गुणे Q one Q two upon R square. यह वैल्यू एक कंप्लीट हो जाएगी, या तो कर सकते हैं तो एफ माध्यम इक्वल टू एफ निर्वात अपान इप्सिलॉन जीरो। ठीक, तो हम इसको देखेंगे अब, माध्यम में कूलाम बल इप्सिलॉन आर गुणा कम हो जाता है। मतलब क्या, जब इसके माध्यम में रखेंगे निर्वात के तो इप्सिलॉन आर का क्या होगा, गुणा से कम हो जाएगा। ठीक, तो हम अब इनके दोनों बीचों का माध्य निकालेंगे, माध्यम और इप्सिलॉन आर का मान क्या होता है। ये बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट होता है, इसे हमें जानना फ्रेंड्स बहुत ही ज़रूरी होता है। ठीक, तो हवा, हवा या निर्वात कर सकते हैं। ठीक, हवा का जो इप्सिलॉन आर का मान होता है कितना होता है, वन होता है, और अभ्रक का होता है छः होता है, और पानी का होता है अस्सी होता है, और धातु का क्या होता है, इन्फानाइट होता है। मतलब क्या है कि ये दो वैल्यू आपको क्या है, बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट है, इसे हमें जानना बहुत ज़रूरी होता है। ठीक फ्रेंड्स, अब इस पर हम एक एक उदाहरण एक उदाहरण देखेंगे। फ्रेंड, यदि दो समान वन कूलाम आवेशों एक दूसरे से वन मीटर दूरी पर स्थित हो तो ज्ञात करो ना। मतलब क्या, दो आवेश है, जो आपको दो आवेश क्या है, Q Q one Q two, इनकी जो बीच की दूरी क्या है, आर मीटर. ठीक, तो इनके बीच की दूरी क्या जाएगा, आर स्क्वायर. तो दो समान आवेश है ना, तो वन वन, दो समान आवेश हुए। तो इसमें निकालना क्या है, पहला फाइंड करना है आपको निर्वात में कूलाम बल, दूसरा पानी में कूलाम बल, तीसरा धातु में कूलाम बल। ठीक, तो हम पहले वैल्यू को निर्वात में कूलाम बल को सॉल्व करेंगे। ठीक, तो पहले को हम देखा जाएगा तो एफ निर्वात is equal to one upon four pi epsilon zero गुणे Q one Q two upon R square. मतलब क्या है कि फार्मूला होता है। अब ये one upon four pi epsilon zero का मान कितना होता है, के होता है, तो K equal to Q one Q two upon R square कर देंगे। ठीक, अब हम इसका वैल्यू रखेंगे, तो वैल्यू कैसे रखते हैं देखिए। अब हमारा पता है कि वन अपान फोर पाई, ठीक है, एप्सिलॉन जीरो का मान कितना होता है, एट पॉइंट एट फाइव गुणे टेन पावर माइनस ट्वेल्व होता है। दो आवेश के बीच की दूरी कितना दिया है, क्यू वन क्यू टू दिया है, तो दो वन वन गुणे वन अपान इनके बीच की दूरी आर कितना दिया है, वन मीटर स्क्वायर दिया है, तो वन मीटर स्क्वायर दिया है तो वन का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक, अब इसका वैल्यू रख देंगे। जब आपका ये घात नेगेटिव में जब ऊपर जाएगा किसमें हो जाएगा, पॉजिटिव में हो जाएगा। ठीक, तो आपका टेन टू पावर ट्वेल्व गुणे सेवन। अब क्या है, फोर पाई का पाई का मान कितना होता है, बाईस बटा सात होता है, तो सात को ऊपर भेज दिए तो फोर गुणे twenty two point into eight point eight five हो गया। इसको वैल्यू रखेंगे तो हमारा पाई का मान कितना होता है, बाईस बटा सात होता है। तो हम रखेंगे, इसको हल करेंगे तो हमारा निर्वात वायु का मान आ जाएगा। तो हो जाएगा आपका कितना, एफ निर्वात is equal to nine गुणे ten to power nine newton हो जाएगा। ठीक है, अब इसी तरह पहला वैल्यू सॉल्व कर दिए हम लोग। अब दूसरे वैल्यू को सॉल्व करेंगे। दूसरा वैल्यू हमारा क्या था, पानी में कूलाम बल ना, क्या है कि एक आपका क्या है, जो आपका कूलाम बल क्या है, जैसे कोई धातु ले लेते हैं, ठीक है, ये पानी है, अब इसमें लगा बल, ठीक है, कैसे लगा रहा है, पानी में कूलाम बल कैसे कार्य करता है, हम जानते हैं कि एफ माध्यम इजकल टू होता है एफ निर्वात अपान इप्सिलॉन आर, ठीक, और पानी के लिए कितना होता है, इप्सिलॉन आर का मान कितना होता है पानी के लिए, पानी क्योंकि उदासीन है तो इसका कितना होता है, अस्सी होता है। तो एफ पानी इजकल टू कितना हो जाएगा, आपका हो जाएगा नौ गुणे दस की घाते नाइन हो जाएगा, ठीक, अपान अस्सी। तो हो जाएगा एफ पानी इजकल टू, जब इसको फाइंड करेंगे, हल करेंगे तो हो जाएगा वन पॉइंट वन वन गुणे ten to power eight newton. अब देखिए फ्रेंड्स, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, ये भी अगर दशमलव के बाद आप कुछ पॉइंट गलत लिख देते हैं तभी भी कोई बात नहीं, लेकिन जब ये आप लिखते हैं, क्योंकि हर एक Physics वाला टीचर देखता है उसका इकाई क्या लिखा है, अगर इकाई अगर आपका गलत होता है तो आपका हर एक क्वेश्चन में आपको देखा जाएगा कि गलत या त्रुटियाँ मिलेगी। इसीलिए हमें पॉइंट के बाद गलत हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमें यह इकाई का मान हमें कभी गलत या नहीं लिखना चाहिए फ्रेंड्स। और हमारा तीसरा क्वेश्चन क्या था निकालना, हमके हम लोग को निकालना था धातु में कूलाम बल ना, तो तीसरा निकालना था धातु में, मतलब धातु का मान कितना होता है, धातु के बारे में निकालना था। तो धातु एफ धातु बराबर हो जाएगा एफ निर्वात अपान इप्सिलॉन आर, मतलब यह धातु, धातु का क्या मान होता है, इन्फिनाइट होता है। तो एफ धातु इक्वल टू हो जाएगा नाइन गुणे टेन टू पावर नाइन। अब किसी भी अनंत में जब उससे आप भाग देते हैं तो उसका वैल्यू हमेशा क्या आता है, जीरो आता है। ठीक फ्रेंड्स।